क्या आपके काइनमास्टर में वाटर मार्क आता है? क्या आपको अपने काइनमास्टर में एक वीडियो एडिटिंग करना नहीं आता है? तो आज के इस वीडियो में मैं आपको काइनमास्टर से लेकर फुल ट्यूटोरियल बताने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं हम अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर। अब यहाँ पर हम अपने फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना काइनमास्टर ओपन करना होगा। जैसे कि चलिए हम अपना काइनमास्टर ओपन कर लेते हैं। ये हमारा काइनमास्टर ओपन हो चुका है। अब हमें यहाँ पर कोई नया वीडियो बनाना है तो सबसे पहले हमें न्यू प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना होगा। चलिए हम न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हमने न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक किया, हमारे सामने ये अनेकों फ्रेम लेकर कर आ जाते हैं। अब इन फ्रेम में हम अलग अलग तरीके की वीडियो बना सकते हैं। अगर आप YouTube video बनाना चाहते हैं तो आप सोलह अपॉइंट नाइन इशू में रखेंगे, और अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं तो नाइन अपॉइंट सोलह में रखेंगे। वहीं Instagram की बनाना चाहते हैं तो वन इंटू वन में रखेंगे। ऐसे ही आपको अपनी वीडियो की कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से हमें करना होगा क्रिएट। जैसे ही हम क्रिएट वाले बटन पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने कुछ मोबाइल रोटेट होकर इस तरीके का हमारा गैलरी खुल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से वो वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है जिसको आप एडिट करना चाहते हैं। जैसा कि मैं यहाँ से अपनी एक वीडियो ले लेता हूँ, इस पे मैंने टैप किया और ये यहाँ से सिलेक्ट हो गई। अब ये देखिए यहाँ पर काइनमास्टर में आ चुकी है। अब इसको हम शुरू से चला कर देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर तो हमने चला कर देख लिया। अब इसे आप देख सकते हैं ये टैग्स कहाँ से लिखे जाते हैं। तो आपको सिंपली इस वाले लेयर पर टच करना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर टच कर रहा हूँ, उसके बाद को आपको टेक्स्ट में चले जाना होगा। यहाँ से आप अपनी वीडियो के लिए कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे कि मैं लिख देता हूँ यहाँ पर gmt tech support, मैंने यहाँ से ये लिख दिया। अब आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन को बड़ा कर लेना होगा यहाँ से खींच के। जैसे जैसा मैं कर रहा हूँ आपको वैसा ही करना है। अगर आपको अपने फॉन्ट का साइज घटा बढ़ाना है या फिर मोटा छोटा जो भी तरीके का करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से कर रहा हूँ, आप जैसा भी सिलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं। मैं यहाँ पर डिस्प्ले में चले जाता हूँ। ये मैंने अलग से फॉन्ट डाउनलोड किए थे तो आप भी कर सकते हैं, वो आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। तो मैं यहाँ से ये फॉन्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर लगा देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर ये लगा दिया, ये पहले का था तो इसे मैं आपको वीडियो एडिट करके दिखा रहा हूँ, आपको ऐसे ही कर लेना होगा। फिर हमें इसमें चाहिए एक एनिमेशन। हम इसमें एक एनिमेशन दे सकते हैं। जैसे कि एनिमेशन देने के लिए हम सिंपली इस पर एनिमेशन पर टच करेंगे। अगर आप इस पर टच करेंगे ये राइट साइड में आएगा और इससे करेंगे तो ये लेफ्ट साइड में को जाएगा। ऐसे ही आप अपनी मर्जी से एनिमेशन लगा लगा के देख सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे आप वो उसमें लगा सकते हैं। चलिए मैं इसमें पॉप लगा देता हूँ। उसके बाद हम बैक आ जाते हैं। ये तो हो गया हमारा टेक्स्ट का काम। अब उसके बाद में अगर आपको यहाँ से वीडियो काटनी है, जैसे कि हमारा इतना पार्ट यहाँ से खराब है, तो हम यहाँ पर सिंपली इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद आपको ये कैंची वाले निशान दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको कैंची वाले निशान पर टैप करना होगा। जैसे हम कैंची वाले निशान पर टैप करेंगे अब यहाँ पर आपके लिए चार ऑप्शन खुल कर आएंगे। आपको अगर शुरू की वीडियो काटनी है तो आपको सिंपल ही ऊपर वाले पर टैप करना होगा। अगर आपको लास्ट की वीडियो काटनी है तो ये सेकंड वाले ऑप्शन पर टच करना होगा। आपको वीडियो बीच से स्प्लाइट करना है तो हम यहाँ से स्प्लाइट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका फ्रेम फ्रीज रहे तो आप फ्रीज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर स्प्लाइट करके जो भी गलत पार्ट है वो यहाँ से निकाल सकता हूँ। जैसे कि मैं स्प्लाइट यहाँ से करता हूँ, इस वीडियो को मैंने यहाँ से स्प्लाइट किया, ये वीडियो हमारी कट गई। उसके बाद हम यहाँ टैप करेंगे, उसके बाद हमारा जितना पार्ट गलत है उसे काटेंगे, फिर हम इसे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में फिर हम कैंची वाले पे जाएंगे। कैंची वाले पे जाने के बाद स्प्लाइट करेंगे। स्प्लाइट करने के बाद हम वापस आएंगे। उसके बाद हम जो भाग हमारा खराब है उस पर टैप करेंगे। उस पर टैप करने के बाद में हमें ये जो डिलीट वाला ऑप्शन दिख रहा है ये राइट साइड में, हम इसे यहाँ से टैप कर देंगे। ये हमारा देखिए यहाँ से डिलीट हो गया। अगर आप यहाँ और कुछ भी यहाँ से कोई दूसरे वीडियो लगाना चाहते हैं तो आप सिंपली इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद आपको मीडिया वाले लेयर पर चले जाना होगा। जैसे ही आप मीडिया वाले लेयर पर जाएंगे आपके सामने फिर आपकी फाइल खुलकर आ जाएगी। अब चलिए यहाँ पर हम कोई फोटो लगाना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर ये फोटो ले लेता हूँ। मैंने यहाँ पर ये फोटो ले लिया। अब इसे हम घटा बढ़ा भी सकते हैं, जितना चाहें आप उतना लगा सकते हैं। उसके बाद में हम एनिमेशन पे जाएंगे। एनिमेशन पर जाने के बाद में हम इसे पॉप कर देंगे। अब उसके बाद पॉप करने के बाद आप चाहते हैं कि हम इसमें एक साउंड भी देंगे, तो चलिए हम इसमें एक साउंड दे देते हैं। साउंड वाले के लिए आपको यहाँ पर सिंपल ये ऑडियो का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सिंपली इस पर टैप करना होगा। जैसे ही आप टैप करेंगे आपके सामने अनेकों फोल्डर आ जाएंगे। अब आपका म्यूजिक जिस फोल्डर में होगा आपको सिंपली उस वाले फोल्डर को सिलेक्ट कर लेना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर फोल्डर्स में जाता हूँ। फोल्डर्स में जाने के बाद मैं यहाँ पर डाउनलोड में जाता हूँ। मेरा म्यूजिक डाउनलोड में है तो मैं यहाँ पर चले जाता हूँ। यहाँ से देखिए निरे म्यूजिक म्यूजिक आ जाते हैं। मेरे पास में निरे म्यूजिक है। अब इसे सिलेक्ट करने के लिए आपको सिंपली प्लस वाले आइकन पर टच करना होगा। जैसे ही आप प्लस वाले पे करेंगे आपके सामने नीचे म्यूजिक निकल कर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर ये म्यूजिक आ चुका है। अब यहाँ से हम म्यूजिक को सुन सकते हैं। अब चलिए अगर हमें इस म्यूजिक को कहीं से कट करना है तो हमको वैसे ही सिंपल प्रोसेस करना होगा। हम यहाँ पर टैप करेंगे, उसके बाद हमें नीचे चले जाना होगा। नीचे जाने के बाद हमें एक कैंची का ऑप्शन दिखेगा, इस पर टच करना होगा। इस पर टच करने के बाद हम सिंपली यहाँ पर फिर से स्प्लाइट करेंगे। स्प्लाइट करने के बाद हमें इस पर टच करना होगा। इस पर टच करने के बाद हम इसे डिलीट कर देंगे। देखिए कितना सिंपल है और बहुत ही आसानी तरीके से हम इसमें सब सीख सकते हैं। उसके बाद में अगर आपको कोई इफेक्ट लगाना है, कोई भी एनिमेशन देना है या फिर कोई ओवरलेज लगाना है, तो चलिए हम सिंपली इस पे ये जो एक डंडे वाला आपको निशान दिख रहा है, आपको सिंपली इस वाले पे टैप करना होगा। जैसे कि यहाँ पर आप जैसे ही इस पर टैप करेंगे आपके सामने ये आ जाएंगे निकल कर। आपको सिंपली जो सा चाहिए, चाहे थ्री डी लगा सकते हैं आप यहाँ पर। ये देखिए मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ तो आपको ये कैसा लगेगा सकते हैं। ये देखिए जैसे कि हम जो भी चाहें वो लगा सकते। उसके बाद हम चलते हैं दूसरे ऑप्शन पर। अगर आपको कोई भी वीडियो में रिकॉर्डिंग करनी है जैसे आपको अपनी आवाज़ की रिकॉर्डिंग करनी है तो वो आप सिंपली यहाँ से टैप करके कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर टैप करेंगे आपके अलाउ वाला ऑप्शन आएगा, आपको सिंपली इस पर स्टार्ट कर देना है। हम रिकॉर्डिंग करके आपको सुना देते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका gmt tech support channel पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको kinemaster के सभी फीचर बताने वाला हूं। देखिए अब हमारा वीडियो यहां से रिकॉर्ड हो चुका है। आपको सिंपल इस पर टैप करना है, आपको आवाज़ वाले करना है, यहाँ पर इसे खोल देना है, इसको इसे रील को बढ़ा देना होगा। देखा तो आपने किस तरीके से हमने आवाज़ भी रिकॉर्ड करना सीख लिया। अगर आप भी कोई वीडियो में एनिमेशन देना चाहते हैं, जैसे कि हम डबल वीडियो लगाना चाहते हैं, यहाँ से सिंपली हम जाएंगे इस वाले लेयर पर। इस वाले लेयर पर जाने के बाद हमें सिंपली उसी पर टैप करना होगा और हमें वो वीडियो उठा लेनी होगी जिसमें हमें एनिमेशन देना है। तो चलिए मैं फिर से यहाँ पर चलता हूँ और मैं अपनी दूसरी वीडियो को यहाँ से ले लेता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर दूसरी वीडियो अपनी ले ली है और यहाँ पर हम इसमें एनिमेशन देंगे। तो हम यहाँ से प्लस वाले आइकन पर, ये जो चाबी वाला आइकन दिख रहा है आपके लिए, यहाँ पर टैप करेंगे। यहाँ पर टैप करने के बाद हम इसे इधर बढ़ाएंगे। इधर बढ़ाने के बाद आप थोड़ा आगे और करेंगे, फिर यहाँ पर टैप करेंगे। फिर यहाँ पर टैप करने के बाद में आपको इधर वाले प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद फिर आगे बढ़ाएंगे, फिर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना होगा, फिर हमें इधर बढ़ाना होगा, फिर हम इधर बढ़ाएंगे, फिर यहाँ पर अपने आप ही देखिए लगते जाएगा। हम जहाँ जहाँ करते जाएंगे अपनी वीडियो को वहाँ पर ये लगता जाएगा। अब चलिए इसको एक बार हम प्ले करके देख लेते हैं। आप जहां से अपनी वीडियो को चलाना चाहते हैं जैसा भी वैसा एनिमेशन इसमें दे सकते हैं। मैंने आपको बता दी यहाँ से हम स्टिकर कोई भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने ये डाउनलोड करके रखे हैं, आप भी इसे सिंपली डाउनलोड कर लेना। यहाँ से कोई भी स्टिकर यहाँ से लगा सकते हैं, ये गुस्से वाला स्टिकर आप यहाँ से लगा सकते हैं। ये देखिए किस तरीके से स्टिकर हमारा काम कर रहा है। तो अगर आप अपनी वीडियो को ब्लर करना चाहते हैं तो यहाँ से एफ एक्स में आना होगा। इफेक्ट में जाने के बाद यहाँ पर टच करेंगे, यहाँ पर आप जैसा भी ब्लर लगाना चाहते हैं तो उसे लगा सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ से ये ले लेता हूँ। अगर आप इस ब्लर को घटाना बढ़ाना चाहते हैं, जैसे कि आप चाहते हैं इस ब्लर को खूब डार्क करें, तो आपको सिंपली इसको यहाँ से बढ़ा देना होगा। जैसे ही आप इसे बढ़ाएंगे यहाँ से आपकी वीडियो पूरी ब्लर होती जाएगी। देखिए आप जितना ब्लर चाहें उतना कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, आसानी से आप इसे सीख सकते हैं। अब इसको सिंपली हमें एक्सपोर्ट करना होगा। तो हमें एक्सपोर्ट करने के लिए ये एरो के निशान पर क्लिक करना होगा। यहाँ से सिंपली हम अपनी क्वालिटी एडजस्ट कर सकते हैं। आप जिस क्वालिटी में अपनी वीडियो को रखना चाहते हैं उस क्वालिटी में हम यहाँ पर रख लेते हैं। चलिए हम यहाँ से कर लेते हैं। अब यहाँ से सिंपली आपको सेव करना होगा। अब यहाँ से हमारी वीडियो सेव हो जाएगी और इसमें वाटर मार्क भी नहीं आएगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं अब हमें ये काइनमास्टर कहाँ से लेना है। तो सिंपली आपको गूगल पे डालना होगा काइनमास्टर क्रैक वर्जन। आपको सिंपली एक काइनमास्टर मिल जाएगा जो कि बिना वाटर मार्क का है। अगर आप इसे डाउनलोड करना नहीं जानते हैं तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपके लिए इस पर एक दूसरी वीडियो बनाकर दे दूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।